मॉनिका की रसोई आज मैं बनाने चाहा रही हूं राधा बलवी यह बैंगॉल इस बंगालिटी से यह चलिए मैं पूसे बनाने के विधी बताती हूं पहले हम दो तैयार करेंगे दो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम स्मेंदा लिया है जिसमें मैं डालूँगी चम्मच से आधर चम्मच से भी थोड़ा कम नमक फिर मैं इसमें डालूँगी दो से तीन चम्मच बनानको ग्राम सब करता लोँगी अधर दे तो तेयार करेंगे यह पूरा पाने मतलब जादा से पानी नहीं डालना है एक पैसे लिए जनक फानी अधर एकभी तैयार करना हैं दो जयदा सक्त और बीलाया हुन पानी के लिए हम घुलका पानी का यूज़ करेंगे बहुत जादा गरम नहीं होना चाहिए सिर्फ हलका पानी होना चाहिए तो दो हमारा बन के रेटी है मैं उसे दूसरे बटर में रखतें जादा सोपर से मैं इस पे और ओयल लगा दूगी और इसे हम धर्के 30-35 मिनट के लिए हम इसे रखेंगे रेस्ट करने के लिए आके यह जो हमारा डो है अब हम चलते हैं इसके स्टफिंग का तयारी करने इस स्टफिंग के लिए हमें चाहिए ओवरनाइट फुला हुआ हुआ उरत का गाल इसे भी मिक्सर में ब्लेंड करूँगी इसे बहुत जादा फाइन पेस्ट इसका नहीं बनाना है दरदरा साइसे पिसमें बहुत जामतना मोटा भी भी लिएना चाहिए और बहुत अदर यूशा जेडल और लाल मिर्ज को मैंने रोष्ट करके इसका पाड़र बना लिया है फिर मैनने अपडिया है गरम मसाला पाड़र नमक चाहिए मैं और अध्रक लशू का पेस्ट उप इसमें एक बशूट ड्यूर्दि पैस्ट अब चलिए मैं आपको इसको बनाने के विद्धी बताती हूँ इस स्टेफिंग के लिए मैंने आप एक कड़ाई लिया है इसमें डालेंगे दो चम्मच कुपी मोई तील खुड़ा गरम हो जाना चाहिए इसी तील गरम हो गया है तो इसमें मैं डालूँगे जरा सब पींग पॉड़ है और इसमें साथ से साथ डालेंगे एक अधरक का पीज इसे एक से दो मिना कर बुलना है इसमें मिना करेंगे हमें पूरा डाल पीता हुआ और इसमें हम इसे मिक्स करेंगे और इसमें बैट करेंगे हम नमक अमक हमने दो तयार करते रड़ते हम राहते है तो से मिल आना एक अपनिए अज़िया अतना पीति उल्ट पते नमक हमनें यह मिलाना है आकि यह जरू अंधिंड बाति आज़ीं मिलें यतिते हम पीज़ुजऑ मैंने दाल लिया है, बेर का तक दाल के इसमें भूना है और इसमें मैं डालूंगे रोश्टेट मसाला और साथ में डालेंगे जराशा करम मसाला और इसमें डाल के फिरम अच्छे से भूल लेना है मसाला को डाल के हम 3-4 मिनित तक भूनेंगे अगर आप इसमें चाहिए तो थोड़ा सा थीमी भी डाल सकते हैं डाल जुए वह हमारा भून के रेवी है, हमें नक्सन को करूंगी और इसमें ठंडा होने के लिए रखूंगी इसके बाद हम के ज्यादा बल भी बनाएंगी तो हमारा जो स्टफिंग था वह ठंडा हो गया, मैंने इसके छोटे-छोटे बॉस बना के रख लिए जो हमारा डो स्कता हो तो यार क्या हो उसके आफी घंटे हो गया तो इसे फिस्टी को हम अच्छे से मिला लेंगी तो हमारा जो दो था मैंने सारे हो इकोल डिवा, पार्टमेंट डिवाइड कर लिया है, छोटे-छोटे तुपते मैंने छोटे-छोटे का लोई बनाया है, फूरी की साइज का और यह हमारे स्टफिंग का बॉल्स है, तो अब हम इस इतन दिन स्टफ कैसे करना है, बोल में हम बद देख लेते हैं, ऐसे बोल इसका पेरा जैसा बनाके, आप अगर चाहिए तो उसे ओल लगा की भी बेच सकते हैं, मैं यहां पे सूखा मैदा यूज कर रही हूं इसका छोटा सा मैंने यहां पे छोटा सा पूरी बनाया है, और यह जो हमारे स्टफिंग का बॉल्स है, इसको मैंने अंदर रखा, और इसको ऐसे अंदर करके, घर्दर से अच्छी से कवर कर देना है, कवर करते पूद में ध्यान रखना है, कहीं से इसका यह क्रैक ना हो, बिल्कुल बहुत अच्छे से इसे क्रैक फील करके, हम इसे कवर करना है, ऐसे ही करके, पहले हम सारा तयार कर देंगी, अगर आप साथ ही सा तयार करके, अगर आप इसको तर सकते हैं, तो आप कर लें, मैं यह ज़रे साथ में खुरत में तयार से कर लूँगी, उसके बाद मैं इसे तलूँगी, तो देखिए, बहुत अच्छे से बन के तयार है, ऐसे करके, सारे का में तयार कर लीना है, तो हमारा सारा फील हो चुका है, और मैं आप इसे बेल के दिखा रही हूँ, थोड़ा सा में आप सूखा मैदा लेंगे, अगर आप ओड़ा के बिलना चाहते हैं, तो और लगा के इसे बेल सकते हैं, और इसे हम राउंड सेपनी से हम बेल देंगे, कही से मोटा कही से पत्रा यसा नहीं रहना चाहिए, अच्छे से बेल दे, ऐसे करके हम सारे कुरियों को बेल देंगे, और फिर मैं पूरी तसपाते हैं तो मैंने सारे पूरी तैल कर लिया है और तेल गरम हो चुका है। तो टेल हमारा घर्म हो गया है, तो तो आब यह हमारा पूरी तलने के लिए बिल्कुर एड़ी है। तो हम इसमें पूरी को डालेंगे, वो तल के खुधी उपर हो जाता है, और अब इसे हम दूसरी दर्ब से पलेट देंगे, तो देखिए कितना खुबसूरत हमारा ये फुला फुला राधा बलवी बनके तयार हो रहा है, और इसे आप आलू दम के साथ सर्व करें, आलू दम के साथ इसका बेस्ट कॉम्बिनेशन है, इसे जादा गॉल्डन ब्राउन या बहुत जादा इसे ब्राउनी करना है, बस इस अच्छा बनेगा, और ये आपको कैसा लगा है, हमारे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं, और अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज, प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर ले, थैंक्यू हैँ अच्छाइब यो ऑगताएं